Welcome back everyone, welcome to civil service study. Test number 80 है यूपी PCS प्री, ठीक है, 2021 के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट हो गई है 28 जनवरी 2021 और अगले मंथ की 10 फरवरी को जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा, फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे यूपीएससी सिविल सेवा के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट में कुछ हिस्ट्री, कुछ ज्योग्राफी के इम्पोर्टेंट प्रश्नों को ऐड किया गया है। तो क्वेश्चन नंबर वन है, इसका आंसर करिए जरा। ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य था, क्या था? बाल विवाह पर रोक, सती प्रथा पर रोक, विधवा पुनर्विवाह या फिर नर बलि प्रथा पर रोक। क्या था? विधवा पुनर्विवाह, ऑप्शन नंबर सी। तो ब्रिटिश सरकार ने ईश्वरचंद विद्यासागर और अन्य सुधारकों द्वारा विधवा पुनर्विवाह के पक्ष में लगातार चलाए गए आंदोलन के कारण 1856 में हिंदू विधवाओं के पुनर्विवाह के लिए कानून पास किया। क्वेश्चन नंबर टू है, अशोक के साम्राज्य की पूर्वतम सीमा का निर्धारण निम्नलिखित में से किस अभिलेख या स्तंभ लेख या शिलालेख को माना जाता है? किसको माना जाता है? निगाली सागर का स्तंभ लेख। किसको माना जाता है? निगाली सागर का स्तंभ लेख। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो निगाली सागर अथवा क्या बोलते हैं इसको, निगलीवा अभिलेख लुम्बिनी के रूपनदेही जिले में स्थित है। ठीक है, अशोक के साम्राज्य की पूर्वतम सीमा का निर्धारक भी इसको माना जाता है। और जो तीन ऑप्शन में थे, जो जौगढ़ है, जौगढ़ शिलालेख वो उड़ीसा में स्थित है, जो लौरिया अरेराज है वो बिहार के चंपारण में स्थित है, और जंटिंग रामेश्वर कहाँ पर है? वो कर्नाटक में स्थित है। ठीक है, अच्छा, लुम्बिनी के रूपनदेही जिले में स्थित है, जो कि अशोक के साम्राज्य की पूर्वतम सीमा का निर्धारक है। ठीक है, ये इतना टेक्स्ट छुप गया था। अगला प्रश्न है, अशोक के कुछ अभिलेख जो अपने मूल स्थान से हटाए गए हैं उनके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? बैराट अभिलेख कनिंघम द्वारा कलकत्ता लाया गया, कौशाम्बी स्तंभ लेख अकबर द्वारा इलाहाबाद लाया गया, टोपरा स्तंभ लेख फिरोज शाह तुगलक द्वारा दिल्ली लाया गया और मेरठ स्तंभ लेख, मेरठ स्तंभ शिलालेख मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा जो है दिल्ली लाया गया। बताइए, टोपरा स्तंभ शिलालेख, कौशाम्बी स्तंभ लेख, बैराट अभिलेख। ठीक है, देखिए करेक्ट है डी, करेक्ट है सी, करेक्ट है बी, इनकरेक्ट है ए, क्योंकि मेरठ स्तंभ शिलालेख जो है वो फिरोज शाह तुगलक दिल्ली लेकर आया था, मोहम्मद बिन तुगलक नहीं। इसका आंसर क्या हो जाएगा फिर? असत्य कौन सा है इसमें? ऑप्शन नंबर ए असत्य है। तो ए है इनकरेक्ट, क्योंकि मेरठ तथा टोपरा दोनों ही शिलालेख फिरोज शाह तुगलक द्वारा दिल्ली लाए गए, बाकी तीनों के तीनों करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सी लिपियां अशोक के अभिलेखों में प्रयुक्त हुई? कौन सी लिपियां हैं जो अशोक के अभिलेखों में प्रयुक्त हुई हैं? इंपॉर्टेंट है प्रश्न। ब्राह्मी, खरोष्ठी, अरमाइक, पहले ही है ब्राह्मी, खरोष्ठी, अरमाइक, ठीक है। शारदा नहीं है तो एलिमिनेट हो जाएगा दूसरा, देवनागरी नहीं है एलिमिनेट हो जाएगा तीसरा सी, देवनागरी, ग्रीक, ग्रीक भी एलिमिनेट हो जाएगा, नहीं ग्रीक है लेकिन देवनागरी से कट जाएगा, यहाँ देवनागरी गया, यहाँ शारदा गया, ठीक है। ब्राह्मी, खरोष्ठी, ग्रीक और अरमाइक। तो अशोक के अभिलेख जो है राजादेश के रूप में जारी किए गए हैं। अधिकांश अभिलेख जो है प्राकृत भाषा तथा ब्राह्मी लिपि में है, जबकि अफगानिस्तान से प्राप्त अभिलेख जो हैं वो अरमाइक और यूनानी यानी ग्रीक दोनों में है। सम्राट अशोक ने शाहबाजगढ़ी और माना सेहरा के अभिलेख खरोष्ठी लिपि में लिखवाए हैं। अलग से पूछा जाता है मान सेहरा और शाहबाजगढ़ी के जो अभिलेख हैं वो कौन सी लिपि में है, तो खरोष्ठी लिपि में। चार याद रखनी है, ब्राह्मी, खरोष्ठी, ग्रीक और अरमाइक। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक बहमनी की राजधानी गुलबर्गा से बीदर ले गया? कौन सा शासक था जो बहमनी की राजधानी गुलबर्गा से बीदर ले गया? फिरोज शाह बहमनी, महमूद गवा, अहमद शाह प्रथम या महमूद बहमनी? बताइए। अहमद शाह प्रथम। देखिए, नवविजित प्रदेशों पर अपने शासन को सुदृढ़ करने के लिए अहमद शाह प्रथम अपनी राजधानी गुलबर्गा से बीदर ले गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान वंदे मातरम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्षक गीत बन गया? प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कब हुआ था ये स्वदेशी आंदोलन? ऑप्शन नंबर ए। तो स्वदेशी आंदोलन के दौरान कलकत्ता की सड़कें वंदे मातरम से गूंज उठी थी। बाद में यही गीत पूरे राष्ट्र आंदोलन का राष्ट्रीय गान बन गया, राष्ट्रीय गीत बन गया वंदे मातरम। जनगण मन है ना गान तो, ठीक है, राष्ट्रगीत। क्वेश्चन नंबर सेवन है, अभिनव भारत नाम से क्रांतिकारियों के गुप्त संगठन का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? बताइए। अभिनव भारत के नाम से क्रांतिकारियों के एक गुप्त संगठन का निर्माण किसके द्वारा? B D Savarkar, Vinayak Damodar Savarkar, option number A. तो 1904 में विनायक दामोदर सावरकर ने अभिनव भारत नाम से क्रांतिकारियों का एक गुप्त संगठन बनाया था। नरम दल और गरम दल के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? ये प्रश्न कई बार देखा होगा आपने टेस्ट सीरीज में। 1907 के सूरत अधिवेशन में। और मिले कब थे ये? 1916 के लखनऊ अधिवेशन में। और लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? आर सी मजूमदार ने। तो दिसंबर 1907 में सूरत अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है नरम दल और गरम दल के रूप में विभाजित हो गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से कौन होम रूल लीग आंदोलन की स्थापना से नहीं जुड़ा था? Lokmanya Tilak, Lala Hardayal, Annie Besant, S Subramaniam Iyer. बताइए। प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लोकमान्य तिलक कई बार बताया है, लाला हरदयाल नहीं है, एनी बेसेंट है, एस सुब्रमण्यम है। तो क्या हो गया इसका आंसर? इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। तो 1915-16 में दो होम रूल लीगों की स्थापना हुई। इनमें से एक के नेता थे लोकमान्य तिलक और दूसरा भारतीय संस्कृति और भारतीय जनता की अंग्रेज प्रशंसिका श्रीमती एनी बेसेंट और एस सुब्रमण्यम अय्यर के नेतृत्व में था, ठीक है। और लाला हरदयाल का संबंध जो है सैन फ्रांसिस्को गदर आंदोलन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है, किस अधिनियम के तहत मुस्लिमों के लिए अलग चुनाव मंडल की प्रणाली का आरंभ किया गया? कब किया गया था ये? 1909 के मार्ले मिंटो अधिनियम के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। तो 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट, जिसे मार्ले मिंटो सुधार या अधिनियम के नाम से जाना जाता है, वास्तव में यह हिंदुओं और मुसलमानों में फूट डालने और भारत में ब्रिटिश शासन को बनाए रखने की नीति का ही अंग था। इस सुधार के द्वारा अलग अलग चुनाव मंडल की प्रणाली आरंभ की गई। इसमें सभी मुसलमानों को मिलाकर उनके लिए अलग चुनाव क्षेत्र बनाए गए थे और इन क्षेत्रों में केवल मुसलमान ही चुने जा सकते थे। अलग अलग चुनाव मंडलों की यह प्रणाली इस धारणा पर आधारित थी कि हिंदुओं और मुसलमानों के राजनीतिक और आर्थिक हित अलग अलग हैं। प्रश्न क्रमांक संख्या ग्यारह पर आ जाइए। भारत में श्रम सुधार संबंधी पहला कानून इंडियन फैक्ट्री एक्ट अठारह सौ इक्यासी में बना। यह मुख्यतः संबंधित था किससे बताइए? समय को कम करने से, महिला श्रम सुधार से या बाल श्रम सुधार से, या कार्यस्थल पर साफ सुथरा वातावरण उपलब्ध कराने से। ये था बाल श्रम सुधार से, ऑप्शन नंबर ए। तो भारत में पहला इंडियन फैक्ट्री एक्ट अठारह सौ इक्यासी में बनाया गया। यह कानून मुख्यतः बाल श्रम सुधार से था। इसमें कहा गया कि सात वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कारखाना में नहीं लगाया जाएगा और सात से बारह वर्ष तक के बच्चों से प्रतिदिन नौ घंटे से अधिक काम नहीं लिया जाएगा। यंडाबू की संधि, द ट्रिटी ऑफ यंडाबू, किससे संबंधित है? किस किस के बीच हुई थी? बर्मा और अंग्रेजों के बीच, ठीक है, ब्रिटिश और बर्मा के बीच। तो 1824 में ब्रिटिश भारत के शासकों ने बर्मा के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। मई 1824 में ब्रिटिश सेना ने समुद्र के रास्ते रंगून पर अधिकार कर लिया था और राजधानी आबा से 45 मील दूर तक पहुंच गए। यंडाबू की संधि के द्वारा फरवरी 1826 में दोनों के बीच शांति स्थापित हुई।
भारत में रेलवे लाइन का विकास किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? आसान सा प्रश्न इंपॉर्टेंट है, लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, Lord Dalhousie, option number B. तो भारत में रेल लाइन के विकास का कार्य जो है सबसे पहले डलहौजी के समय में हुआ। अठारह सौ उनचास में भारत का गवर्नर जनरल बनने वाला लॉर्ड डलहौजी भारत में तेज़ी से रेल लाइन बिछाने का पक्का समर्थक था। तो रेल लाइन लाने वाला डलहौजी, टेलीग्राफ लाइन लाने वाला डलहौजी, ठीक है, राज्य हड़प नीति लाने वाला भी डलहौजी, और बिस्वेदारी, स्थायी बंदोबस्त, जमेदारी, ठीक है, ये सब एक ही है। ये कौन लेकर आया? वही जो सिविल सेवा का जनक है, पुलिस सेवा का जनक है, कौन? कॉर्नवालिस। और स्थानीय स्वशासन का कौन? Lord Ripon. Question number fourteen पर आ जाइए। किस एक्ट के तहत भारतीय व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार समाप्त करके सभी ब्रिटिश नागरिकों को भारत के साथ व्यापार करने की छूट दी गई? किसकी बात हो रही है? चार्टर एक्ट है ये, ये चार्टर एक्ट है। तो कौन सा चार्टर है? 1813 का चार्टर है। तो 1813 के चार्टर एक्ट के अनुसार भारतीय व्यापार पर कंपनी का एकाधिकार समाप्त कर दिया गया और ब्रिटिश नागरिकों को भारत के साथ व्यापार करने की छूट दी गई, परंतु चाय के व्यापार और चीन के साथ व्यापार पर कंपनी का एकाधिकार बना रहा। क्वेश्चन नंबर 15 पर आ जाइए। लॉर्ड वेलेजली ने 1800 में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज किस उद्देश्य हेतु खोला था? यह प्रश्न पूछा गया था इस बार UPSC Civil Services Prelims के एग्जाम में जो 4 अक्टूबर को हुआ था। ठीक है, बशर्ते ऑप्शन हल्का सा चेंज था। ये सिविल सेवा की जगह क्या था? ब्रिटिश, ब्रिटिशों को या ब्रिटिश नागरिकों को जो है प्रशिक्षण करना चाहता था वो। ठीक है, तो सिविल सेवा के युवाओं के लिए प्रशिक्षण के लिए जो है कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज बनाया था लॉर्ड वेलेजली ने। तो लॉर्ड वेलेजली ने 1800 में नागरिक सेवा में आने वाले युवा लोगों के लिए प्रशिक्षण, युवा लोगों के प्रशिक्षण के लिए कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज खोला और कंपनी ने, कंपनी के निदेशकों ने उसकी कार्यवाही को पसंद नहीं किया और 1806 में उन्होंने कलकत्ता के कॉलेज की जगह इंग्लैंड में हेलीबरी में अपने ईस्ट इंडिया कॉलेज में प्रशिक्षण का काम आरंभ किया। ठीक है, तो 15 प्रश्न थे इम्पोर्टेंट, सारे के सारे लग रहा है तो हिस्ट्री थे। ठीक है, ज्योग्राफी तो निकला नहीं कोई, तो एक बार इनकी प्रैक्टिस जरूर कर लेना। ये टेस्ट, ये क्वेश्चन उससे अलग हैं जो भारत में ब्रिटिश का जो आगमन हुआ है, जो हमने स्टार्ट किया है, ठीक है, वो वो अलग है टॉपिक और ये अलग है। ये एक प्रश्न उसी तरह से होगा जैसे मॉर्निंग वाला जो टेस्ट अपलोड किया था। बाकी अपना जो हिस्ट्री हमने मॉडर्न वाला वो स्टार्ट किया है, उसको कंटिन्यू करेंगे जब भी उसके बाद जो भी टेस्ट आना है। और बाकी पॉलिटी की तो चल ही रही है, जहाँ तक कंप्लीट हो गया उसी के आगे से मिलेगा टेस्ट। धन्यवाद।